Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल Jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट हिस्ट्री का lecture video लेकर आ चुका हूं दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले हैं हमारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए हिस्ट्री सब्जेक्ट का एक और न्यू chapter, फ्रेश एंड बेहतरीन chapter की शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है chapter number 7 science and technology. तो आप बोलोगे सर हम तो हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, ये science and technology कहां से आ गया? ऑब्वियसली यार देखो, हमने एक सब्जेक्ट अलग से पढ़ा हुआ है science and technology, आपका जो साइंस सब्जेक्ट जो आप जनरली बोलते हो, जनरल साइंस बोलते हैं, तो ये जो जनरल साइंस है इससे थोड़ा सा अलग है। क्यों? क्योंकि ये हम हिस्ट्री में पढ़ रहे हैं। तो ये जो science and technology है ये हमें हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू बताता है कि जब हमें आजादी मिली उसके पहले हमारे पास कुछ भी science and technology नहीं था, था भी तो बहुत कम था जो ब्रिटिशर्स हमें सिखा के गए, ब्रिटिशर्स हम पे राज करके गए, तो हमने उनको देख देख के बहुत सारी चीजें सीखा, बहुत सारे यूरोपियन कंट्रीज को देख के सीखा। वो सब देखते देखते हमने क्या क्या टेक्नोलॉजी चीज अडाप्ट किया, हमारे कंट्रीज में क्या क्या चेंजेस होने लगे टेक्नोलॉजी और साइंस के हिसाब से, वो सब चीज हम डिस्कस करेंगे इस chapter में। ठीक है, तो बहुत मजेदार chapter है, वीडियो को एंड तक देख लेना। आज तो पहला लेक्चर है तो बहुत सारी चीजें हम आपको बताएंगे, इंट्रोडक्शन बताएंगे, बहुत सारी चीज बताएंगे। वीडियो को एंड तक देख लेना और आप कंटिन्यूअसली हमारे साथ बने रहना और अपना प्यार दिखाते रहना, क्योंकि हर चीज हमने बना के रखा हुआ है, ऑलरेडी डाल के रखा हुआ है। कहां पे? प्लेलिस्ट में। आप जानते होंगे दोस्तों प्लेलिस्ट भी हमारा अपडेटेड है, बाकी हर subject science, maths, history, geography, political science जो है आपका हर चीज प्रेजेंट है हमारे प्लेलिस्ट में। आप जाओ, जो भी स्टैंडर्ड में हो, जो भी सब्जेक्ट्स का चाहिए, अच्छे से ढूंढो, वीडियो को जाके मिल जाएगा। बहुत ही आसान है हमारे चैनल पे जाके वीडियो ढूंढना, प्लेलिस्ट के अंदर मिल जाएगा। अच्छे से ढूंढो, अच्छे से पढ़ाई करो और जितना हो सके उतना अच्छे मार्क्स लेके आओ। बस यही आपके राहुल सर आपसे चाहते हैं, ठीक है। और एक और चीज, राहुल सर को आप अगर सपोर्ट करना चाहते हो तो please follow me on Instagram. इससे फायदा ये होगा कि हम दोनों इंटरेक्ट कर सकते हैं। जब भी आप लोग को ऐसा कुछ लगता है, हम लाइव सेशन जब इंस्टाग्राम पे रखते हैं तो आपको अगर ऐसा लगता है कि आपको कुछ डाउट्स है या फिर आपको कुछ बोलना है, मुझसे बातें करना है, तो आप मुझे face to face video call के थ्रू बात कर सकते हो इंस्टाग्राम के ऊपर, यानी कि जब लाइव सेशन हम लेंगे तभी, ठीक है। तो मुझे इस आईडी पे फॉलो कर सकते हो। साथ में हमारे दो और चैनल है दोस्तों, ये मैं क्यों बताता हूँ बार बार, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट चैनल है, खासकर जे आर टॉक्स। इसमें हम आपके लिए करियर गाइडेंस के वीडियोस डालते हैं जो आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी है इस वक्त। तो प्लीज जाओ जे आर टॉक्स को देखो जाके और चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर आपने नहीं देखा है। ब्लॉगिंग चैनल भी हमारा, अगर आप पसंद करोगे तो डेफिनेटली सपोर्ट मिलेगा हमें, तो please support in every possible manner, ठीक है दोस्तों। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की, science and technology. तो सबसे पहले हम बात करेंगे what do you mean by science and technology. जैसे कि हमको एक चीज मैंने बताया कि हमारा जो टाइम था इंडिपेंडेंस के पहले या फिर एकदम ब्रिटिशर्स के टाइम पे, उसके पहले तक हमारे देश में कोई टेक्नोलॉजी वाली चीज नहीं थी, ठीक है ना। हमको अगर किसी से बात भी करना होता तो हम चिट्ठी लिख के भेजते थे, जो कि लगभग बहुत समय के बाद पहुंचता था। और ये ये इंडिपेंडेंस होने के बाद भी था। और पहले के जमाने में कबूतर भेजते थे चिट्ठी डाल के, ऐसा होता था। और कुछ बातें करना होता था तो बहुत समय लग जाता था, चिट्ठी भेजते थे, 7 दिन लगता था पहुंचने में कि यहाँ पे भी, वहां से वापस से रिप्लाई आने में 7 दिन, यानी 14 डेज लग जाते थे कम्युनिकेट करने में। सोचो आज कितना आसान हो गया, मोबाइल फोन निकाला, नंबर डायल किया, अमेरिका में भी बैठा होगा तो भी हम यहाँ से कॉल पे बात कर सकते हैं विद इन अ सेकेंड। कितना एडवांस टेक्नोलॉजी आ गया। तो ये सब टेक्नोलॉजी किस वजह से आया? Because of science. तो ये जो चीजें हम डिस्कस करेंगे, तो सबसे पहले यहाँ पे कुछ चीजें हम डिस्कस करेंगे। इंडियन एटॉमिक एनर्जी कमीशन, ठीक है, ये क्या है इंडियन एटॉमिक एनर्जी, क्यों ये पढ़ रहे हैं हम लोग इंडियन एटॉमिक एनर्जी? क्योंकि यार एटॉमिक एनर्जी हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण चीज है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है और इसके बिना हमारा लाइफ कहीं ना कहीं अधूरा भी है फिलहाल के तौर पे, ठीक है ना। फिलहाल में इसके बिना हमारा लाइफ अधूरा है, क्यों हम बात करेंगे। तो Indian atomic energy commission, this is our first topic जो हम लोग आज डिस्कस कर रहे होंगे। ओके, तो देखो इंडियन एटॉमिक एनर्जी कमीशन, नाम में देखोगे तो एटॉमिक एनर्जी है। What do you mean by atomic energy? ऐसी एनर्जी जो एटॉमिक एलिमेंट्स का यूज करके किया जाता है, जैसे कि यूरेनियम का यूज करते हैं, थोरियम का यूज करते हैं और उससे हम लोग क्या बनाते हैं, बिजली बनाते हैं। ये पूरा प्रोसेस कैसे होता है ये हमने साइंस के चैप्टर्स में डिस्कस किया है। जो टेंथ स्टैंडर्ड में अगर आप जाओगे ना, टेंथ स्टैंडर्ड के आई गेस प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लेना, टेंथ स्टैंडर्ड के पार्ट टू के chapter number five towards green energy करके एक chapter है। अगर आप जानना चाहते हो तो आप पढ़ सकते हो, ऐसा जरूरी नहीं कि आप नाइन्थ में तो टेंथ का नहीं पढ़ सकते हो, पढ़ सकते हो नॉलेज लेने के लिए। तो जाओ देखो, उसमें मैंने पूरा एक्सप्लेन किया है प्रोसेस कि कैसे एक न्यूक्लियर एलिमेंट का यूज करके हम बिजली बना सकते हैं, ठीक है ना। तो वो बिजली बनाने के लिए उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, वो बिजली जो प्रोड्यूस होती है उसको एटॉमिक एनर्जी बोलते हैं। तो एटॉमिक एनर्जी का इस्तेमाल होता है अलग अलग प्रोसेस के लिए, और ये हम सभी जानते हैं कि जैसे हमारी आजादी हुई तो उसके तुरंत बाद जो हमारे पंडित जवाहरलाल नेहरू थे उस टाइम के प्राइम मिनिस्टर, तो उनका अप्रोच यही था, ठीक है ना। वो भी एक बहुत ही महान और बहुत ही अच्छे प्राइम मिनिस्टर रहे, क्योंकि उनको बहुत सारी चीजों के बारे में नॉलेज था और उन्होंने बहुत सारी इंडिया को चीजों में एक तरीके से डाला है, एक पोजीशन में डाला है ताकि इंडिया बहुत जल्दी अपग्रेड कर सके। तो यहाँ पे उनका योगदान ये था कि उनको जो नॉलेज था उन्होंने इंसिस्ट किया और साथ ही में जो डॉक्टर होमी भाभा थे ना, उनके साथ मिलके यहाँ पे टेंथ अगस्त 1948 में एनर्जी इंडियन एटॉमिक ये जो एनर्जी कमीशन इसकी शुरुआत की, यानी कि टेंथ ऑफ अगस्त, देखो ये डेट याद रखना, टेंथ ऑफ अगस्त 1948, यानी कि आजादी के लगभग अगले साल, आजादी के एक साल बाद इन्होंने ये जो इंडियन एटॉमिक एनर्जी कमीशन इसकी शुरुआत की और इसके चेयरमैन को अपॉइंट किया गया था as a doctor Homi Bhabha. ये बहुत फेमस व्यक्ति है, इनके बारे में कौन नहीं जानता होगा, डॉक्टर होमी भाभा, ठीक है ना। आपको पता होगा कि एक सेंटर है जिसका नाम है B A R C, Bhabha atomic research centre, जिसमें ना एटॉमिक एनर्जी के ऊपर रिसर्च होती है, ठीक है ना। और जहां पे मैं रहता हूं, मजे की बात यही है कि जहां पे मैं रहता हूं यहाँ से भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर भी एक एक सेंटर है यहाँ पे, जो कि लगभग फोर टू फाइव किलोमीटर ही है, ठीक है ना। तो बहुत अच्छी बात है। मैं जहाँ पे बोईसर में रहता हूँ, आपको पता होगा बोईसर में आप कभी सर्च मारना तो बोईसर में तारापुर है, तारापुर एक न्यूक्लियर पावर प्लांट है, वो भी उसके बारे में भी है, यहाँ पे डिस्कस करूंगा, chapter में भी दिया हुआ है, उसका नाम दिया हुआ है तारापुर। और मैंने एक ब्लॉग भी बनाया था, आपको याद होगा, तो ब्लॉग में मैं एक जगह बीच पे गया हुआ था घूमने के लिए, तो वहां पे बीच पे मैंने दिखाया था कि दूर बीच के ऊपर आप फोकस करोगे तो वहां पे पूरा तारापुर का न्यूक्लियर पावर प्लांट नजर आता है, ये मैंने ब्लॉग में दिखाया हुआ है। तो इसके लिए मैं बोलता हूँ कुछ अच्छी अच्छी चीजें हमने डाले हुए ब्लॉग्स पे, वहां पे हम घूमते भी है, कुछ अच्छी चीजें भी दिखाते हैं और नॉलेज भी देते हैं, ठीक है ना। ये तो आप जानते होंगे कि मैं हर जगह जाके नॉलेज देता हूँ, ठीक है, तो जरूर देख लेना, अच्छा लगेगा आपको। ओके, चलिए वो सब बातें तो बाद में करते रहेंगे, लेकिन हाँ ये मैं चीज बता रहा था, इनका मेन ऑब्जेक्टिव क्या था इसको एस्टैब्लिश करने के पीछे, ये जो सेंटर बनाने के पीछे मेन ऑब्जेक्टिव था कि कैसे हम लोग इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करें, क्योंकि उस वक्त का जो इंडिया था, आप सोचोगे जो हिंदुस्तान था, उसमें बिजली की कमी थी, लोगों के घर में बिजली नहीं आती थी। आज भी आप कहीं ना कहीं एकदम गाँव के साइड जाओगे तो बिजली का प्रॉब्लम है आज भी, लेकिन उस जमाने में सोचो लोग दिया जलाते थे, लालटेन जलाते थे और क्या क्या चीजें करते थे।
और उसी से लोग जीते थे। लेकिन धीरे धीरे बिजली आने लगी और कैसे आने लगी, जब ये सब चीज का इस्तेमाल होने लगा और इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करना was the top most priority of India, या फिर बाकी देश में तो हो ही रहा था लेकिन इंडिया में भी टॉप मोस्ट प्रायोरिटी बन गया था। तो ऐसे बहुत सारे टेक्नोलॉजी जो है सेटअप होने लगे और 1956 में डिपार्टमेंट ऑफ एनर्जी को भी सेटअप किया गया। 1956 में डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी, जिसको आज के डेट में डीएई के नाम से जाना जाता है, डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी की भी शुरुआत की गई थी दोस्तों। और यही यहाँ पे इसमें department of energy, atomic energy की जब शुरुआत की गई थी तो ऑब्वियसली जब न्यूक्लियर एलिमेंट्स का आप यूज कर रहे हो तो न्यूक्लियर रिएक्टर भी चाहिए होते हैं। जैसे आपको पता है ना, केमिकल रिएक्शन करने के लिए केमिकल रिएक्टर की जरूरत होती है, वैसे न्यूक्लियर रिएक्शन करने के लिए एक न्यूक्लियर रिएक्टर की जरूरत पड़ती है। तो हमारे देश में सबसे पहला न्यूक्लियर रिएक्टर को बनाया गया था और फंक्शनिंग उसका हुआ था एटॉमिक एनर्जी का, जिसका नाम रखा गया था अप्सरा। ये क्वेश्चन हमेशा एग्जाम में पूछता है, क्या बोल रहा हूं मैं, अप्सरा एक एटॉमिक या फिर न्यूक्लियर रिएक्टर का नाम है, फर्स्ट न्यूक्लियर रिएक्टर, ठीक है, न्यूक्लियर रिएक्टर। ये आप लोग याद रखोगे एमसीक्यूज में या फिर वन सेंटेंसेस में आपको क्वेश्चन पूछेंगे कि अप्सरा एक नाम था न्यूक्लियर रिएक्टर का, हमारे देश का पहला न्यूक्लियर रिएक्टर आप बोल सकते हो। तो इन्होंने शुरुआत की थी और फिर 1969 में एटॉमिक पावर स्टेशन तारापुर में सेटअप किया गया। देखो ये इसी के बात कर रहा था मैं, 1969 में तारापुर करके एक जगह है और जहां पे मैं रहता हूं ना दोस्तों, जस्ट बाजू में ही है, जस्ट बाजू में मतलब एकदम टच में। मैं बोईसर में रहता हूं दोस्तों, आप सब जानते हैं, बोईसर के बाजू में तारापुर आता है, MIDC area, Tarapur industrial area. तो तारापुर के अंदर एक एक बहुत बड़ा एक न्यूक्लियर पावर प्लांट है अगर हम मैं बात करूं, और वहां पे एटॉमिक पावर स्टेशन बनाया गया। एटॉमिक पावर स्टेशन का मतलब होता है वहां पे एटॉमिक एनर्जी का यूज करके इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस किया जाता है। तो ये चीज है वहां पे और ये बहुत ज्यादा सक्सेसफुली हुआ था। और तारापुर का तो सबसे पहला है, मतलब हमारे देश में, पूरे एशिया में शायद सबसे पहला माना जाता है एटॉमिक पावर स्टेशन, ये चीज ध्यान रखना। और बेसिकली फिर बहुत सारी जगह जैसे कि कलपक्कम जो कि तमिलनाडु में है, वहां पे भी सक्सेसफुली एस्टैब्लिश किया गया था। और वहां पे जो एलिमेंट यूज किया जाता था, जो एलिमेंट यूज करते थे वो थोरियम यूज करते थे। आपको पता है थोरियम, यूरेनियम, ऐसे अलग अलग टाइप के आ, क्या होते हैं, न्यूक्लियर रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स होते हैं, न्यूक्लियर एलिमेंट्स होते हैं। तो थोरियम यूज किया जाता था, वो चीज आपको ध्यान में रखना है। और एटॉमिक रिएक्टर्स का रोल सिंपल यही है कि एटॉमिक पावर को प्रोड्यूस करना और उससे हम लोग क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करेंगे। तो ऐसे बहुत सारी जो फैक्ट्रीज होती है, ठीक है ना, जो हैवी वाटर बनाती है, तो इसकी भी जरूरत पड़ने लगी ताकि एटॉमिक जो पावर है वो सेटअप किया जा सके। एंड बहुत सारी जगह other than this Tarapur and Tamil Nadu, इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे जगह पे हैं जहां पे एटॉमिक एनर्जी पावर स्टेशन को डेवलप किया गया और वहां पे सेटअप किया गया, जैसे वडोदरा में किया गया, फिर तलचर में किया गया, तूतीकोरिन जो कि आपको पता है साउथ में आता है, कोटा हो गया राजस्थान। तो ये सब जगह में आपका जो हैवी वाटर प्रोजेक्ट्स है ना, इसको यहाँ पे सेटअप किया जाने लगा ताकि जो मैन्युफैक्चरिंग हो हैवी वाटर का वो हो सके वहां पे, और बाद में उसको हैवी वाटर बोर्ड का नाम दे दिया गया, ठीक है। तो ये सब चीजें धीरे धीरे हो रही थी। और उसके बाद अगर बात करें, ये होने के बाद हमारा आया ध्रुवा न्यूक्लियर रिएक्टर। तो ये ध्रुवा क्या है, ध्रुवा न्यूक्लियर रिएक्टर क्या है, इसके बारे में भी थोड़ा सा चर्चा करेंगे। न्यूक्लियर रिएक्टर, इसके बारे में देखते हैं थोड़ा ध्यान से। अब इसको थोड़ा सा देखो, ध्रुवा न्यूक्लियर रिएक्टर क्या है। तो बेसिकली क्या होगा कि 1985 में एक कंप्लीट हिंदुस्तान का बना हुआ, हिंदुस्तान मतलब हमारे इंडिया का, हिंदुस्तान का बना हुआ एक कंप्लीट रिएक्टर, क्योंकि हमारे पास इतनी कैपेबिलिटी नहीं थी वो टाइम पे कि हम खुद का काम खुद ही कर सकते हैं, हमें दूसरे देश की मदद चाहिए होती थी। लेकिन फिर भी बाकी लोग देश जो है ना मना करते थे, बोलते हैं, सोचते थे वो लोग कि हम इंडिया वाले को कुछ देंगे तो शायद वो लोग जो लोग हैं ना वो लोग शायद क्या हो जाएंगे, आगे बढ़ जाएंगे, तो इंडिया वाले बहुत ही आगे बढ़ सकते हैं। तो ये सब चीजें ना हो, ठीक है, ये सब चीज ना हो करके ये धीरे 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 चीजें जो है होने लगी। तो 1985 का एक वक्त आया जिसमें इंडिया ने कंप्लीट न्यूक्लियर रिएक्टर खुद के दम पे बनाया और इसका नाम रखा ध्रुवा, और इसको स्टार्ट किया गया था ट्रॉम्बे में, जो कि मुंबई के नियर है, आप जानते होंगे ट्रॉम्बो, जो मुंबई में रहता है उनको पता होगा ट्रॉम्बे मुंबई में एक जगह है जिसको हम लोग प्यार से, प्यार से क्या उसका नाम ही है, ट्रॉम्बे बोलते हैं। जैसे बॉम्बे है वैसे ट्रॉम्बे भी है। तो ट्रॉम्बे में ध्रुवा जो न्यूक्लियर रिएक्टर है, रिएक्टर है उसको स्टार्ट किया गया था वहां पे मुंबई में। और ये ध्रुवा जो न्यूक्लियर रिएक्टर है इसमें क्या इस्तेमाल होता था, यूरेनियम इस्तेमाल होता था as a fuel, as a fuel इसमें यूरेनियम इस्तेमाल होता था। इसमें क्या होता था, थोरियम, वैसे यहाँ पे यूरेनियम इस्तेमाल होता था, आपको ध्यान में रखना है। फिर ये सेंटर में लगभग 350 रेडियो एक्टिव सब्सटेंस जो है पाए गए थे, प्रोड्यूस होते थे, ठीक है। एंड इसका इस्तेमाल अलग अलग इंडस्ट्रीज में, एग्रीकल्चर में एंड मेडिसिन को बनाने में, ये सब चीज में इसका इस्तेमाल किया जाता था। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज भी बहुत ही आसानी से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट टॉपिक पे अगर जाएंगे हम लोग तो हम लोग पढ़ेंगे NPCIL। What do you mean by NPCIL? That is nuclear power council, nuclear power corporation, माफ करना दोस्तों, कॉर्पोरेशन, ठीक है, nuclear power corporation of India limited, of India limited. इसको शॉर्टकट में यहाँ पे मैं मेंशन करता हूं क्योंकि हमेशा मुझे शॉर्टकट नाम ही याद रखना ज्यादा अच्छा लगता है, लेकिन आप लोग इसको पूरा नाम याद रखोगे क्योंकि एग्जाम में हो सकता है इसका फुल फॉर्म पूछे या फिर आपको पता होना चाहिए नॉर्मल तौर पे। तो एनपीसीआईएल यानी कि nuclear power corporation of India limited, तो ये इसका फुल फॉर्म है। ये है क्या? ये कंपनी है, nuclear power corporation of India limited एक कंपनी है, एक गवर्नमेंट की कंपनी है जिसका मेन काम यही है कि एटॉमिक एनर्जी का यूज करके, एटॉमिक एलिमेंट्स, न्यूक्लियर एलिमेंट्स का यूज करके बिजली को प्रोड्यूस करना। और तारापुर जो है ना, ये भी एक एनपीसीआईएल है, जो मैंने आपको बताया ना, उसमें एक power station, atomic power station है। तो वो जो कंपनी है वो कौन है? एनपीसीआईएल है, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना है। Tarapur atomic power station, TAPS, आपको पता होगा, ये भी बोईसर में आ जाता है, ठीक है, TAPS, Tarapur atomic power station, कभी सर्च मारना, मैं लकी हूं कि यहाँ पे मैं रहता हूँ, <laughs> ठीक है। तो ये सब चीज आप देख लेना। तो कंपनी की शुरुआत की गई थी 1987 में to produce the electricity, to generate the electricity. 1987 में इसकी शुरुआत की गई थी दोस्तों, ठीक है। मेन कारण क्या था? ऑब्वियसली बिजली बनाना, क्योंकि बिजली का शॉर्टेज था हमारी इंडिया के अंदर, तो ये सब चीज हो जाए। और मेन ऑब्जेक्टिव ये था कि बहुत जल्दी जल्दी चीजों को डेवलप किया जाए और टेक्नोलॉजी पॉइंट ऑफ व्यू किया जाए और ये जनरेट कर पाए इलेक्ट्रिसिटी जो कि चीप भी हो, सेफ भी हो और जल्दी से जल्दी ये सब चीज आगे बढ़ा सके, और साथ ही में इन्वायरमेंटल को कोई नुकसान ना हो। क्योंकि आप जानते होंगे अगर हम कोयले से बिजली बनाते हैं, जो आपको पता होगा कोयले से बिजली कैसे बनाते हैं, थर्मल पावर प्लांट, ये भी मैंने साइंस में एक्सप्लेन किया हुआ है टेंथ स्टैंडर्ड के बोर्ड के अंदर, जाके देख लेना। तो अगर हम कोयला जला के बनाते हैं तो कोयले से पॉल्यूशन ज्यादा होता है, लेकिन आप न्यूक्लियर एलिमेंट्स का अगर इस्तेमाल करते हो तो इसका जो पॉल्यूशन लेवल है बहुत कम है कंपैरेटिवली, कंपैरेटिवली बहुत कम मतलब ना के बराबर नहीं है लेकिन कम है, कम है, ठीक है ना। तो ये भी एक क्या हो गया, इन्वायरमेंट फ्रेंडली हो गया, इको फ्रेंडली हो गया, तो एक तरीके से ये हर चीज में सेफ है, तो इसके लिए ये कंट्री के लिए, हमारे देश के लिए सेल्फ सफिशिएंट माना जाता है, ठीक है ना। लेकिन हर चीज दोस्तों कहीं ना कहीं कुछ चीजें जो होती हैं वो कहीं ना कहीं खत्म हो जाती है, तो हो सकता है अगर फ्यूचर में बाई चांस ये थोरियम यूरेनियम जैसे न्यूक्लियर एलिमेंट्स अगर खत्म हो जाते हैं तो हम क्या करेंगे, तो बिजली कैसे बनाएंगे। तो there are so many other methods. इसके लिए तो एक chapter का नाम है टुवर्ड्स ग्रीन एनर्जी, टेंथ स्टैंडर्ड में हमने पढ़ाया हुआ है, बहुत मजेदार chapter है जिसमें हम लोग पानी से बिजली बना सकते हैं, सोलर एनर्जी से बिजली बना सकते हैं, हवा से बिजली बना सकते हैं। तो ये तो जिंदगी में कभी खत्म नहीं होंगे, ठीक है ना। ये जो हवा पानी ये सब तो कभी खत्म नहीं होंगे ना। तो ये सब चीज का फ्यूचर है आगे आने वाले टाइम में, जो कि हम लोग अलग-अलग तरीके से फॉलो करने वाले हैं। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। एक लास्ट टॉपिक है, लास्ट नहीं है, एक लास्ट टॉपिक है, लेकिन उसके अंदर दो टॉपिक पढ़ना है जिसको हम लोग बोलेंगे न्यूक्लियर टेस्ट। बहुत मजेदार टॉपिक है। तो न्यूक्लियर टेस्ट क्या है, अब आप जानते होंगे न्यूक्लियर टेस्ट का मतलब आपको अच्छे तरीके से पता होगा, लेकिन इसको थोड़ा सा ध्यान से सुनना। न्यूक्लियर टेस्ट हमारे देश में कई सारे न्यूक्लियर टेस्ट हुए हैं। तो सबसे पहले न्यूक्लियर टेस्ट हुआ था पोखरन में, हमारा फर्स्ट न्यूक्लियर टेस्ट। इसको थोड़ा सा ध्यान से देखो, फर्स्ट न्यूक्लियर टेस्ट जो हुआ था दोस्तों वो पोखरन में हुआ था। पोखरन किधर है? अगर आपने एक मूवी देखी है, अब अगर आपने एक मूवी देखी है जिसका नाम है परमाणु आई गेस, ठीक है, तो उसमें एक पोखरन, राजस्थान में एक जगह है पोखरन, जो कि पूरा रेगिस्तान है, डेजर्ट एरिया है, पूरा डेजर्ट एरिया है। वहां पे ये जो फर्स्ट न्यूक्लियर टेस्ट है वो करवाया गया था और ये हुआ था एटीन्थ ऑफ मई 1974 में, ठीक है ना। एटीन्थ ऑफ मई 1974 में सबसे पहले इसकी टेस्ट हुई थी। और हमें जो है एटॉमिक एनर्जी या फिर एटॉमिक जो वेपन्स है इसका इस्तेमाल करने के लिए यहाँ पे एक तरीके से हमें हेल्प हुई थी। तो बेसिकली हमारा इंडिया बेसिकली ये था कि यार हमें, हम चाहते थे कि यार हमारा भी टेक्नोलॉजी एटलीस्ट न्यूक्लियर टेस्ट के हिसाब से आगे बढ़े, न्यूक्लियर वेपन्स भी हमारे पास हो। लेकिन जो पाकिस्तान था ये बहुत चालाक था। आप जानते हो कि पाकिस्तान हम पे हमेशा कुछ ना कुछ करता है और उसका ये था कि वो हमसे पहले उसके पास न्यूक्लियर वेपन्स आ जाए, न्यूक्लियर वाले हथियार आ जाए, जिसको हम लोग न्यूक्लियर बॉम्ब बोलते हैं, हाइड्रोजन बॉम्ब बोलते हैं, आपको पता है ना, एटम बम बोलते हैं, आपको पता होगा। तो एटम बम वगैरह बनाने के लिए यार हम तो उत्साहित थे क्योंकि हमें भी सुपर पावर बनना ही है ना, क्योंकि हमारे पास अगर एटम बम नहीं रहेगा तो कोई दूसरा देश हम पे फोड़ दिया आके तो क्या करोगे। तो हमें, हमारे पास भी उतना हथियार होना चाहिए प्रॉपर तरीके से। तो ये जो पाकिस्तान था ये चाइना का बहुत फेवर करता था, तो चाइना की हेल्प से वो कहीं ना कहीं वो जल्दी से जल्दी एटॉमिक एनर्जी को पाना चाहता था, एटॉमिक वेपन्स को पाना चाहता था। लेकिन हमारे इंडिया वाले भी कम नहीं थे। तो हमने नॉर्मली जो आ, हमारे व्यक्ति थे जिनका नाम था डॉक्टर होमी सेठना, जो कि चेयरमैन थे उस वक्त के इंडियन एटॉमिक एनर्जी कमीशन के, ठीक है ना। तो फिर डॉक्टर राजा रमन्ना हो गए, फिर जो डायरेक्टर थे भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर के, उन्होंने ये सब चीज में बहुत बड़ा योगदान दिया और एक प्रॉपर तरीके से न्यूक्लियर टेस्ट जो है करवाया पोखरण में 1974 में। और हमारे जो प्राइम मिनिस्टर थी उस वक्त की, जो कि थी हम, हमारे prime minister prime minister Indira Gandhi, आपको पता होगा कि वो टाइम पे जो प्राइम मिनिस्टर थी इंदिरा गांधी थी, जो कि बहुत अच्छी लीडर थी वो भी, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी थी, जिन्होंने ये न्यूक्लियर टेस्ट को करवाने का डिसीजन रखा था। और पोखरण को ही चूज किया गया था क्योंकि पोखरण एक ऐसा जगह था जहां पे दूर दूर तक कोई इंसान नहीं रहता था, इंसानों की बस्ती नहीं थी, वहां पे कोई अंडरग्राउंड वाटर नहीं था। ये सब चीज करवाया गया था हमारे फर्स्ट टेस्ट के अंदर और ये सब चीज हो पाया।
ठीक है, क्लियर है। तो उम्मीद करता हूं कि ये फर्स्ट टेस्ट कहां हुआ था, कैसे हुआ था, ये आपको समझ में आ गया। अब बात करते हैं सेकंड टेस्ट की। एक और टेस्ट हुआ, सेकंड न्यूक्लियर टेस्ट, और यही टेस्ट का मूवी बना हुआ है, पूरा पूरा इसके ऊपर मूवी बना है। अगर आपने परमाणु मूवी देखी है जॉन अब्राहम की, तो ये पूरा सेकंड न्यूक्लियर टेस्ट है ना, वही मूवी के ऊपर बना हुआ है, और ये करवाया गया था इलेवेंथ मई 1998 में, ठीक है ना। ये भी अगेन पोखरण में ही हुआ था, क्योंकि पोखरण ही एक ऐसा जगह है हमारे इंडिया में जहां पे ये हम ऐसे टाइप के टेस्ट कर सकते हैं, न्यूक्लियर टेस्ट कर सकते हैं। तो ये करवाया गया था इलेवेंथ ऑफ मई 1998, ग्यारह मई 1998 में ये करवाया गया था, जिसमें आपको पता है कि डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जो उस वक्त के हमारे प्रेसिडेंट थे और उस टाइम के जो प्राइम मिनिस्टर थे हमारे Atal Bihari Vajpayee ji, doctor APJ Abdul Kalam was the president and Atal Bihari Vajpayee was the prime minister of our country. ये दोनों की सहानुभूति और बहुत तरीके एक तरीके से मिलजुल के इन्होंने बहुत अच्छा काम किया, और हमारे साइंटिस्ट लोग ने और बाकी जो मेंबर्स थे उस वक्त के, जैसा आपने मूवी तो देखा ही होगा, अगर आपने नहीं देखा तो आप देख सकते हो, कभी मौका मिला तो देख लेना, बहुत इंस्पायरिंग मूवी अच्छी लगती है देखने में ऐसी मूवीज। तो ये सब चीज हो पाया और हम सेकेंड न्यूक्लियर टेस्ट को प्रूफ कर पाए, और उसमें से तीन हमने न्यूक्लियर टेस्ट किए थे लगातार। इस सेकंड वाले न्यूक्लियर टेस्ट में तीन न्यूक्लियर टेस्ट हमने किए थे, तीन में से एक जो था वो हाइड्रोजन बॉम्ब का टेस्ट किया था, बहुत ही खतरनाक, ठीक है ना। और इस तरह से हमें हमारे पास भी न्यूक्लियर टेस्ट हम कर पाए और न्यूक्लियर टेस्ट हमारा करके सक्सेसफुल हम लोग जो न्यूक्लियर वेपन्स है उसको बना पाए और हमारे देश भी एक न्यूक्लियर कंट्री बन पाया, क्योंकि हमारा देश को न्यूक्लियर कंट्री बनाना बहुत जरूरी था, क्योंकि अगर बाकी देश के पास न्यूक्लियर वेपन्स है और हमारे पास नहीं रहेंगे तो हमें दब के रहना पड़ेगा, क्योंकि वो धमकी देगा मैं तेरे पे न्यूक्लियर बम फोड़ दूंगा, इंडिया वाले बोलेगा अरे मत फोड़ मत फोड़, हम जो आप बोलोगे मैं करूंगा। अभी हमारे पास भी न्यूक्लियर बम है, तू जो बोलेगा ना ए तू क्या बोलेगा मैं भी फोड़ूंगा तेरे पे, ऐसा वाला। तो एक्चुअल में ऐसा नहीं होता, जो मैं थोड़ा मैं बोला, जो मैंने बोला अभी मजाक था, लेकिन कहीं ना कहीं हमारे पास भी अगर एक बैकअप रहेगा, हमारे पास भी अगर न्यूक्लियर हथियार रहेगा तो हम किसी से कम नहीं रहेंगे, हम भी आंख में आंख डाल के बात कर सकते हैं किसी और कंट्री से, भले ही थोड़ा सा कम रहेगा, उनके पास बहुत ज्यादा हथियार है, जैसे बाकी जो कंट्री से डेवलप यूएसए हो गए, अमेरिका जैसे हो गए, फिर चाइना हो गया, ठीक है ना, बाकी जो कंट्रीज है बड़े बड़े, इनके पास बहुत ज्यादा है न्यूक्लियर वेपन्स, हमारे पास कम है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं हमारे पास भी ताकत है, ये हम लोग बता सकते हैं, और यही सब टेस्ट से हमें पता चला। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो इसी के साथ दोस्तों आज का वीडियो मैं समाप्त करूंगा, क्योंकि पहला ही लेक्चर था, यूजुअली बहुत छोटा बनाता हूं मैं पहला लेक्चर, लेकिन आज बहुत सारी चीजें हमने एक्सप्लेन किया आपको, चाहे वो इंडियन एटॉमिक एनर्जी कमीशन का पूरा बारे में बताया, अप्सरा न्यूक्लियर रिएक्टर हो गया, तारापुर के बारे में बताया, ध्रुवा न्यूक्लियर रिएक्टर के बारे में बताया, nuclear power commission of commission corporation of India limited NPCIL के बारे में बताया, मैंने न्यूक्लियर टेस्ट दोनों टेस्ट के बारे में बताया। तो बहुत सारी चीजें हमने डिस्कस की है, मैं क्या क्या बताऊं, इतना फास्ट मैंने बोल दिया है, लेकिन आपको उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको हर चीज अच्छे से समझ में आए, क्योंकि हमारा जो तरीका है पढ़ाने का यही है, लेकिन हम पूरी कोशिश करते हैं कि आपको ईच एंड एवरीथिंग आपको मैं प्रोवाइड कर सकूं। तो उम्मीद करता हूं कि हर चीज आपको क्लियर हो गया होगा। तो इसी के साथ वीडियो समाप्त होता है दोस्तों, जल्द आपके साथ मिलूंगा अगले लेक्चर में, यानी कि लेक्चर नंबर 2 में, जिसमें हम लोग इसके आगे का चीज और आगे का चीज और मजेदार है, हम डिस्कस करेंगे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के बारे में, जिसको मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है। क्यों? क्योंकि उन्होंने बहुत सारे कारनामे ऐसे किए हैं। तो हम लोग वो सब चीज आगे डिस्कस करेंगे, बहुत मजेदार है, स्किप मत करना, बहुत अच्छा लगेगा आपको। तो बने रहना हमारे साथ, प्यार दिखाते रहना, प्लेलिस्ट को भी चेक करते रहना, बाकी सब्जेक्ट्स के वीडियो वहां पे प्रेजेंट है, तो अच्छे से प्यार दो।
इसी के साथ वीडियो समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों प्लीज हमें कमेंट करके बताना, अपनी राय और सजेशन जरूर से देना। वीडियो पसंद आया दोस्तों, अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर से कर देना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को, फटाफट से शेयर कर दो दोस्तों। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में एक बेल आइकन होता है उसको प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.